हेलो my dear friends, मैं मंगल आप सभी का Awadh Academy के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज आप लोगों के लिए static gk के 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के साथ फिर से उपस्थित हूं। तो चलिए बिना देर किए हुए हम अपने पहले प्रश्नों को शुरू करें। उससे पहले कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन का बेल ऑन कर लीजिए और हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ चलिए हमारी वीडियो के वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए। तो चलिए बिना देर किए हुए हम शुरू करते हैं। और ये रहा आज का हमारा static gk का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। सिंपलीपाल अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है बाबू? सिंपलीपाल अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? जल्दी जल्दी आप लोग हमें बता दीजिए भैया। सिंपलीपाल अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? A Orissa, B Kerala, C Bihar, D Jharkhand. जल्दी उत्तर दीजिए बाबू। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। जी हाँ बिल्कुल, very good, A is the right answer. Simlipal अभ्यारण्य जो है उड़ीसा राज्य में स्थित है। Next question, Pearl City Express Chennai को चेन्नई को किससे जोड़ती है? जी हाँ, पर्ल सिटी एक्सप्रेस चेन्नई को किससे जोड़ती है? A Madurai, B Kanyakumari, C Tuticorin, D Coimbatore. किससे जोड़ती है बाबू? जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए। पर्ल सिटी एक्सप्रेस चेन्नई को किससे जोड़ती है? बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सही, बहुत सही, very good, C is the right answer. Tuticorin को पर्ल सिटी एक्सप्रेस जो है चेन्नई से तूतीकोरिन को जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल को जो, जोड़ता है। भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल जोड़ता है। सबसे लंबा समुद्री पुल कौन है और किसे जोड़ता है ये? बांद्रा से वर्ली, बी दादर से वर्ली, सी बांद्रा से वासी और डी बांद्रा से हाजी अली। जल्दी जल्दी बताइए भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल कौन सा है? जी बिल्कुल, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, वेरी गुड, बिल्कुल A is the right answer. Bandra से वर्ली। भारत का सबसे लंबा पुल जो है वो बांद्रा को वर्ली से जोड़ता है, ठीक है, A is the right answer. Next question, Bharat के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? जी हाँ, भारत के attorney general of India, attorney general of India, Bharat के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? ये भारत का मुख्यमंत्री, बी संघ का विधि मंत्री, सी भारत का प्रधानमंत्री, डी भारत का राष्ट्रपति। जल्दी जल्दी बता दीजिए कौन नियुक्ति करता है। बिल्कुल, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, very good, D is the right answer. Bharat का राष्ट्रपति जो है भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सबसे प्राचीन है? जी हाँ, निम्न में से कौन सबसे प्राचीन है? A Ajanta, B Qutub Minar, C Taj Mahal, D Khajuraho. जल्दी उत्तर दीजिए बाबू। बहुत अच्छे, वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छे। अजंता, अजंता जो है सबसे प्राचीन स्थल है अजंता। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी नोबेल शांति पुरस्कार 2020 किसे प्राप्त हुआ? गांधी नोबेल शांति पुरस्कार 2020 किसे प्राप्त हुआ? A Arfa Khanum Sherwani, B Patnaik, C Kanhaiya Tripathi, D Kuldeep Singh. जल्दी जल्दी बता दीजिए किसे प्रदान किया गया बाबू। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, वेरी गुड, बिल्कुल C is the right answer, C is the right. Kanhaiya Tripathi को ग्लोबल नोबेल शांति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर है। जी हाँ, सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर है। A Lothal, B Ropar, C Harappa, D Banawali. जल्दी बताएं कौन सा है सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर कौन सा है? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, good good, very good, very good, A is the right answer Lothal. Sindhu घाटी सभ्यता का पत्तन नगर क्या है? लोथल है बाबू। बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2020 में पद्म विभूषण पुरस्कार किसे प्राप्त नहीं हुआ? जी हाँ, निम्न नाम दिए गए हैं, इनमें से आपको ढूंढना है कि पद्म विभूषण पुरस्कार किसे प्राप्त नहीं हुआ है। A George Fernandes, B Arun Jaitley, C Anirudh Jagannath, D Anand Mahindra. जल्दी जल्दी बताएं बाबू। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। जी हाँ, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, D is the right answer. Anand Mahindra को 2020 में पद्म विभूषण पुरस्कार से आनंद महिंद्रा को नहीं सम्मानित किया गया। बाकी जॉर्ज फर्नांडिस, अरुण जेटली और अनिरुद्ध जगन्नाथ तीनों लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्य कब भारत आए थे? जी हाँ, आर्य कब भारत आए थे बाबू? आर्यों का भारत आगमन कब हुआ था? ए पच्चीस सौ ईस्वी से अठारह सौ ईसा पच्चीस सौ से अठारह सौ ईसा पूर्व, बी दो हज़ार से पंद्रह सौ ईसा पूर्व, सी पंद्रह सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व और डी दो हज़ार ईसा पूर्व। जल्दी जल्दी बता दीजिए बाबू। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बिल्कुल बिल्कुल बहुत सही। C is the right answer भैया, सी इज द राइट. पंद्रह सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व में आर्य भारत आए थे। जी हाँ, पंद्रह सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व में आर्य भारत आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के लिए खेल चुके जैकब मार्टिन का संबंध किस खेल से है? जी हाँ, भारत के लिए खेल चुके जैकब मार्टिन का संबंध किस खेल से है? A hockey, B tennis, C cricket, D football. जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए बाबू, किस खेल से संबंधित है? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बिल्कुल बिल्कुल, C is the right answer, cricket. Bharat के लिए खेल चुके जैकब मार्टिन का संबंध जो है क्रिकेट खेल से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन का आदेश किसने दिया था? जी हाँ, वर्ष 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन का आदेश किसने दिया था? A Lord Ripon, B Lord Curzon, C Lord Minto, D Simon. जल्दी जल्दी बता दीजिए किसने बंगाल विभाजन का आदेश दिया था? बहुत अच्छे, वेरी गुड, जी हाँ बिल्कुल सही, B is the right answer, B is the right answer. Lord Curzon ने 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन को आदेश दिया था। और आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ये लिख के बताइए कि बंगाल विभाजन को कब और किसने रद्द किया था। जी हाँ, ये उसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए, बंगाल विभाजन को कब और किसने रद्द किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नामदफा अभयवन अर्थात नामदफा अभयवन या अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? जी हाँ, नामदफा अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? A Bihar, B Meghalaya, C Arunachal Pradesh, D Assam. जल्दी उत्तर दीजिए। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बिल्कुल बिल्कुल सही, C is the right answer बाबू, अरुणाचल प्रदेश। नामदफा अभयवन, अभयवन या अभ्या नामदफा अभ्यारण्य जो है अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थान पर सूर्य सिर के ऊपर कभी लंबवत नहीं चमकेगा? जी हाँ, वह कौन सा स्थान है जहाँ पर सूर्य सर के ऊपर कभी लंबवत नहीं चमकेगा? A Delhi, B Chennai, C Bhopal, D Mumbai. जल्दी उत्तर दीजिए, कहाँ पर नहीं चमकेगा? बिल्कुल बहुत अच्छे, बिल्कुल बिल्कुल, ये is the right answer, Delhi में। दिल्ली में जो है, दिल्ली वह स्थान है जहाँ पर सूर्य सिर के ऊपर कभी भी लंबवत नहीं चमकेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी कहाँ से? 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कहाँ पर की गई थी बाबू? A Sundarban, B Sanjay Gandhi, C Jim Corbett National Park, D Bhitarkanika Park. जल्दी जल्दी बता दीजिए कहाँ से। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बिल्कुल C is the right answer, Jim Corbett से, जिम कार्बेट नेशनल पार्क से 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष था? जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष था? A A O Hume, B S N Banerjee, C Dadabhai Naoroji, D W C Banerjee. जल्दी उत्तर दीजिए बाबू। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बिल्कुल बिल्कुल, D is the right answer. W C Banerjee जो थे, डब्ल्यू सी बनर्जी थे जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत का एकमात्र यहूदी वायरा यहूदी वायसराय था? जी हाँ, कौन भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय था? Option A Lord Curzon, B Lord Irwin, C Lord Canning, D Lord Reading. जल्दी उत्तर दीजिए, कौन सा एक भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय था? बिल्कुल बहुत सही, बहुत सही, D is the right answer, Lord Reading. Lord Reading Bharat का एकमात्र यहूदी वायसराय था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश सरकार द्वारा लंदन में भारतीय नेताओं का प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब बुलाया गया? जी हाँ, ब्रिटिश सरकार द्वारा लंदन में भारतीय नेताओं का प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब बुलाया गया? ए 1931, बी उन्नीस सौ उनतीस, सी उन्नीस सौ तीस, डी उन्नीस सौ बत्तीस। जल्दी उत्तर दीजिए बाबू। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बिल्कुल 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 सही, बहुत सही, C is the right answer. 1930 ईस्वी में ब्रिटिश सरकार द्वारा लंदन में भारतीय नेताओं का प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 ईस्वी में, 1930 1930 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान का पांडुलेखन समिति का अध्यक्ष था? जी हाँ, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान का पांडुलेखन समिति का अध्यक्ष था? A A K Azad, B J L Nehru, C B R Ambedkar, D doctor Rajendra Prasad. जल्दी बताइए कौन था। बहुत अच्छे, वेरी गुड, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सही, बहुत सही, C is the right answer, B R Ambedkar ji थे। भारतीय संविधान की पांडुलेखन समिति के अध्यक्ष थे बी आर अंबेडकर अर्थात भीमराव अंबेडकर जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिया होम रूल सोसाइटी स्थापित हुई थी। जी, इंडिया होम रूल सोसाइटी स्थापित हुई थी ए उन्नीस सौ ईस्वी में, बी उन्नीस सौ दो में, सी उन्नीस सौ एक में, डी उन्नीस सौ पाँच में। कब स्थापित हुई थी बाबू? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे, डी बिल्कुल बिल्कुल, D is the right answer. उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है? जी हाँ, तिब्बत में जिस नदी नदी को सांगपो के नाम से जाना जाता है उसे भारत में किस नाम से जानते हैं? ये Ganga, B Brahmaputra, C Yamuna, D Sindhu. जल्दी बता दीजिए भैया। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, C is the right answer, sorry B is the right answer, B is the right answer. Tibet में जो सांगपो नदी है उसे भारत में ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ब्रह्मपुत्र यह जो है मानसरोवर झील से निकल से तिब्बत होते हुए, तिब्बत नेपाल से होते हुए भारत में जाके पश्चिम बंगाल में जाके मिलती है ब्रह्मपुत्र के नाम से, जहाँ पर जानते हैं तिब्बत में इसे सांगपो नदी के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है? जी हाँ, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? ये भारत का मुख्य न्यायाधीश, बी प्रधानमंत्री, सी मुख्यमंत्री, डी राष्ट्रपति। जल्दी जल्दी बता दीजिए बाबू, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? बहुत अच्छे, वेरी गुड, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सही, D is the right answer, राष्ट्रपति जी। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है बाबू। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोलियो के टीके या पोलियो की वैक्सीन की खोज किसके द्वारा की गई थी? A Isaac Newton, B Marie Curie, C John Salk, D Albert Einstein. जल्दी बताएं भैया, पोलियो के टीके की वैक्सीन की खोज किसके द्वारा की थी? Isaac Newton, Marie Curie, John Salk, Albert Einstein. बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बिल्कुल C is the right answer, John Salk द्वारा पोलियो के टीके की खोज की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक किस वंश से संबंधित है बाबू? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अशोक किस वंश से संबंधित है? मुगल वंश, बी गुप्त वंश, सी मौर्य वंश, डी इनमें से कोई नहीं। अशोक किस वंश से संबंधित है बता दीजिए। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, C is the right answer, Maurya वंश। अशोक जो है मौर्य वंश का शासक था। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आज का आपका, गिरिशेर परियोजना कहाँ अवस्थित है? जी हाँ, गिरिशेर परियोजना कहाँ स्थित है? A Maharashtra, B Madhya Pradesh, C Gujarat, D Uttar Pradesh. जल्दी जल्दी बताएं बाबू। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, C is the right answer, Gujarat में गिरसेर परियोजना गुजरात में स्थित है। गुजरात के तलाला गिर के पास स्थित है, तलाला गिर के पास स्थित है बाबू, तलाला गिर के पास में स्थित है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ ही साथ यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन का बेल ऑन कर लीजिए, जिससे आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।